दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम Aaj Ki Baat के साथ मैं उर्मिलेश। अपने देश में सर्वाधिक कुपोषित बच्चे जिस राज्य में रहते हैं उस प्रदेश का नाम है उत्तर प्रदेश। 40% टोटल। अपने देश में जो मानव विकास सूचकांक है स्टेट्स का, उसमें उत्तर प्रदेश फिसड्डी राज्यों में शामिल है। नंबर वन पर केरल है, इसके बाद और सारे प्रदेश हैं और उत्तर प्रदेश नीचे से कहीं है। स्वास्थ्य सेवाओं में, हेल्थ सर्विसेज में, जिसको महामारी के दौरान पूरी दुनिया ने देखा भी, जिंदा लोगों के साथ क्या स्थितियां थीं और मृत लोगों के साथ क्या हालात हुए, ये सबने देखा है। तो हेल्थ सर्विसेज में, स्वास्थ्य सेवाओं में उत्तर प्रदेश की पोजीशन 21वीं है पूरे देश में। इतना बड़ा प्रदेश जिसके बारे में कहा जाता है कि सर्वाधिक प्रधानमंत्री देता है, जिसके बारे में कहा जाता है कि गंगा जमुना बहती हैं, जिसके बारे में कहा जाता है कि यूरोप के कई मुल्कों से बड़ा है, लेकिन उस प्रदेश में चुनाव से महज कुछ महीने पहले इस वक्त सबसे ज्यादा चर्चा किस बात की है? इस वक्त सबसे अधिक चर्चा हमारी जो वायुसेना है, जिस पर हमें गर्व होना चाहिए और गर्व है, हमारे सैनिक, हमारी आर्म फोर्सेस बहुत ही अनुशासित, बहुत ही सक्षम और बहुत समर्थ ताकत हैं। तो अभी जो चर्चा है उत्तर प्रदेश में वो ये है कि कैसे करतब एक्सप्रेसवे पर हमारे एयरफोर्स के फाइटर्स दिखाते हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं मंगलवार को, इसी मंगलवार को कुछ ही घंटे पहले उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर जिले के एक गांव में लखनऊ से गाजीपुर जाने वाला जो एक्सप्रेसवे है, उस एक्सप्रेसवे पर एक खास जगह एयर स्ट्रिप बनी और एयर स्ट्रिप वाली जगह पर हमारे जो वायुसेना के जो फाइटर्स हैं, जगुआर है, मिराज है, सुखोई है और एन थर्टी टू जो मालवाहक है, ये सब उतारे गए। माननीय प्रधानमंत्री जी वहां पर मौजूद थे। वो स्वयं भारतीय वायुसेना के एक हरक्यूलिस जो जहाज है उससे उतरे थे।
तो एक्सप्रेस वे को यह बताने के लिए पूरी दुनिया के समक्ष कि हमारे फाइटर भी उस पर उतर सकते हैं, ये काम पहले भी हुआ था दिल्ली के काफी नजदीक, जब नोएडा से <clears throat> आगे उत्तर प्रदेश के लिए आगरा और लखनऊ के बीच में बनने वाले जो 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 बना जो हाईवे है, जो एक्सप्रेसवे है, उस पर भी उतारा गया था। तो ये एक उस समय बहुत हल्का फुल्का फंक्शन हुआ था, लेकिन इस बार तो भारत के प्रधानमंत्री, उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर और तमाम बड़े ओहदेदार थे, यहां तक कि सेनाओं के भी बड़े अफसरान वहां मौजूद थे। तो अब सवाल इस बात का है कि आज चुनाव से चार महीने पहले मोदी जी और योगी जी ने जमीन पर वो करके दिखा दिया जो चुनाव, जो पिछला चुनाव था 2017, उसके चार महीने पहले जिसकी घोषणा Akhilesh Yadav ने की। Akhilesh Yadav ने ही इस एक्सप्रेसवे का ऐलान जो है उस सरकार ने किया था जो Samajvadi Party की थी और Akhilesh Yadav उसके मुख्यमंत्री थे 2017 के चुनाव से चंद महीने पहले। उन्हें पूरा भरोसा था कि इसका उनको चुनाव में बहुत फायदा मिलेगा। वो एक्सप्रेसवे जो था वो लखनऊ से बलिया तक था। ये जो एक्सप्रेसवे बनकर तैयार हुआ है ये लखनऊ से गाजीपुर का है, बीच में नौ जिले पड़ते हैं। अब योगी जी और मोदी जी को पूरा भरोसा है, यानी भारतीय जनता पार्टी की बात मैं कर रहा हूं, कि इन जिलों में निश्चित रूप से इसका इंपैक्ट इतना पड़ेगा कल के कार्यक्रम का और इस एक्सप्रेसवे का कि सारे चुनाव क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी की डुगडुगी बज जाएगी, डंका पिट जाएगा और बहुत जबरदस्त पोलराइजेशन होगा, ऐसा लगता है। क्योंकि एक्सप्रेसवे अभी कई जगहों पर ठीक से बना नहीं है, जो कनेक्टिंग जो उसके रास्ते हैं वो कई जगह ठीक नहीं हुए हैं, लेकिन आनन फानन में घोषणा कर दी गई, उसका लोकार्पण भी कर दिया गया, क्योंकि न जाने कब चुनाव डिक्लेयर हो जाए और आचार संहिता वगैरह लागू कर दी जाए। तो जिस सुल्तानपुर के गांव के पास इसका उद्घाटन किया, मिराज, जैगवार, A N thirty two, Hercules, Sukhoi सबकी मौजूदगी में, वहां पर फाइटर्स का पराक्रम भी दिखाया गया। अब पराक्रम दिखाना बहुत ठीक है, मैं स्वयं डिफेंस कवर करता रहा हूं, कुछ कुछ साल मैंने कवर किए हैं, बहुत ज्यादा तो नहीं, लेकिन हम लोग जब देखते थे उन दिनों नॉर्मल कोर्स में कि जो इस तरह के पराक्रम का प्रदर्शन होता था, सरहद के आसपास कहीं होता था, सुनसान वाले इलाके में होता था, जहां पर बहुत ज्यादा आबादी है, वहां पर सैन्य पराक्रम का या हमारी वायुसेना की जो क्षमता है, उसकी दक्षता जो है, उसका प्रदर्शन आमतौर पे नहीं किया जाता था। उसके कई कारण होते हैं। एक तो पक्षियों का, आकाश में उड़ने वाले पक्षियों का डर, और दूसरा कि उसकी कोई जरूरत नहीं है। आफ्टर ऑल हमें अपने लोगों को नहीं दिखाना है, हमें तो इसकी जो जरूरत जहां होती है वो दिखाना होता है। हमने बहुत सारे राजस्थान के रेगिस्तानी इलाकों में या जम्मू कश्मीर के इलाके में, <clears throat> Ladakh के इलाके में इस तरह के पराक्रम सेना के और वायुसेना के देखे हैं, लेकिन किसी सड़क पर इस तरह का भव्य समारोह पूर्वक पराक्रम मेरी याददाश्त में कम से कम नहीं है। आपकी याददाश्त में हो तो जरूर लिखकर बताइएगा। आखिर ये क्यों? हम एक्सप्रेसवे के ऊपर कोई आपत्ति नहीं कर रहे हैं, हालांकि प्रायोरिटीज का मामला है। आखिर हमारी जो पिछड़े जो हमारे इलाके हैं उनकी प्रायोरिटी एक्सप्रेसवे है या अच्छे राजमार्ग हैं, अच्छी सड़कें हैं, अच्छी कनेक्टिविटी है, अच्छी बस सर्विसेज है, अच्छी ट्रेन सर्विसेज हैं, क्या है ये एक्सप्रेसवे? यकीनन भारत के जो उद्योगपति हैं, कारपोरेट है, बड़ा बाजार है, उसकी मदद जरूर करता है, लेकिन आम आदमी को कितनी मदद करता है? और बड़े जो कारपोरेट हैं, बड़े उद्योगपति हैं, जो उनको जो फायदा पहुंचाता है वो फायदा निचले पायदान पर यानी आम आदमी तक छन कर कितना आता है, ये एक बड़ा सवाल है। मुझे याद है बिहार के कुछ इलाकों में जब पोरबंदर से लेकर और सिलचर तक जाने वाला नेशनल हाईवे बन रहा था तो बिहार के बहुत सारे नेता, मौजूदा जो सत्ताधारी पार्टी देश की है उसी पार्टी के, कहते थे कि जब ये बन के तैयार हो जाएगा, जब चालू हो जाएगा तो बिहार बदल जाएगा। लेकिन बिहार कितना बदला? मानव विकास सूचकांक में बदला, शिक्षा में बदला, लोगों की जो आमदनी है उसमें बदला, किसमें बदला? अगर नहीं बदला तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि दरअसल बेहतर स्वास्थ्य, बेहतर पढ़ाई लिखाई, रोजगार, महंगाई पर काबू, इन चीजों से समाज जल्दी बदलता है। सिर्फ बड़े हाईवे बना देने से नहीं बदलता। हाईवे बनाइए, लेकिन प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए, किस क्षेत्र में कहां बनना चाहिए, ये एक अलग प्रश्न है। लेकिन हम उस पर भी नहीं जा रहे हैं। हम कह रहे हैं सुपर हाईवे बनाइए, आप एक्सप्रेसवे बनाइए, लेकिन एक्सप्रेसवे का चुनावी इस्तेमाल अगर है, मैं नहीं जानता, आप लोग बताइए जिन लोगों ने देखा, इसे क्या कहेंगे आप? और यही नहीं, देखिए मैं मैं केवल एक मुद्दे पर नहीं कह रहा हूं। अभी मैंने पढ़ा आज के अखबारों में कि राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व एक मनाया जा रहा है और बुंदेलखंड के झांसी में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी जा रहे हैं या चले गए हैं, और तीन दिन का ये पराक्रम होगा, राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व। अब ये पहली बार मैंने इस तरह का नाम सुना। जैसा मैंने आपसे कहा कि डिफेंस मैंने कुछ साल कवर किए हैं।
तो उस नाते भी मैंने इस तरह के पर्व की कोई जानकारी मुझे नहीं है। लेकिन यह सब उत्तर प्रदेश में हो रहा है, जहां कुछ ही महीने के बाद चुनाव है। तो क्या यह माना जाए कि हमारी जो सुरक्षा व्यवस्था है, हमारी जो हमारा जो हमारा जो सैन्य तंत्र है, क्या उसके राजनीतिक या चुनावी इस्तेमाल की ये एक अजीब तरह की शैली नहीं है? मैं ये प्रश्न आपके समक्ष छोड़े जा रहा हूं। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे जो बना है उस पर बाईस हजार पांच सौ करोड़ रुपए खर्च हो गए। संभवतः ये तेईस हजार करोड़ से ऊपर जाएगा। 431 किलोमीटर का ये बना है, यानी छाछठ करोड़ प्रति किलोमीटर। एक किलोमीटर सड़क बनाने पर छाछठ करोड़ लगा है। लखनऊ से गाजीपुर के नौ जिलों में गुजरेगा। अखिलेश कहते हैं कि उन्होंने आगरा लखनऊ जो एक्सप्रेसवे बनाया था, जिसका उद्घाटन हो, हो कब का उन्होंने कर दिया था अपनी सरकार में, वो 302 किलोमीटर था और ग्यारह हजार करोड़ रुपए में बन गया। यानी आंकड़ा जो मिलता है वो 38 करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर, यानी इस बार कुछ ज्यादा है, छाछठ और कहां 38। चलो मानकर चलते हैं कि इस बीच में महंगाई बढ़ी है, सीमेंट से लेकर लोहे का भाव बढ़ा है, तो लेकिन फिर भी लोगों का कहना है कि ये काफी महंगा है। एनीवे, हम इस महंगाई पर भी नहीं जाते हैं। हमारा ये कहना है कि जिस शैली में ये सब कुछ ऑर्गेनाइज किया गया, बताया जाता है कि माननीय प्रधानमंत्री की रैली के लिए 2000 सरकारी बसें जो उत्तर प्रदेश रोडवेज की हैं, उनको डाइवर्ट कर दिया गया। डाइवर्ट, ये ये शब्दावली यूज किया है ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने। सच बात यह है कि उनको झोंक दिया गया कि नहीं, आपको जनसेवा आज नहीं करनी है, आपको आज ट्रांसपोर्ट सर्विस जो होती है नियमित आपकी वो नहीं करनी है, आपको ढो करके लोगों को लाना है। और कौन लोग लाए गए? मनरेगा में जो काम करने वाले लोग हैं, जो जॉब कार्ड जिनको बना हुआ है, उनको पंचायत प्रमुख या पंचायत के जो लोग हैं उनको कहा गया था कि भर भर कर भेजिए, और वो उदास मन लोग आए बेचारे, क्या करते। उसमें भारतीय जनता पार्टी के वोटर भी थे, समर्थक भी थे, लेकिन मनरेगा के जॉब कार्ड होल्डर्स काफी संख्या में लाए गए। कई तो बिना खाए रह गए। मैंने देखा कई यूट्यूब चैनल और दूसरे अखबारों में इंटरव्यू छपे हैं ऐसे लोगों के। तो ये जो था रैली, इस रैली में जो लोग आए थे ग्रामीण, वहां पर मौजूद एक वरिष्ठ पत्रकार से भी मेरी बात हुई, उन्होंने बताया कि वहां पर रैली, मोदी जी का अपना एक आकर्षण होता है रैलियों का, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन मोदी जी के भाषण से भी ज्यादा लोगों के लिए आकर्षण था फाइटर जहाजों का शोर। अब सुल्तानपुर के उस गांव में लोगों ने ठीक से मेट्रो भी नहीं देखी होगी कभी। जो दिल्ली आए या कहीं किसी और बड़े शहर में गए, उन्होंने मेट्रो देख ली लखनऊ में, लेकिन मेट्रो तक नहीं देखी थी। हो सकता है बहुत सारे ऐसे लोग हों जिनको हेलीकॉप्टर भी ठीक से कभी नजदीक से न देखा हो, और उनके सामने मिराज नाच रहा है, सुखोई उतर रहा है, सोचिए, और जैगुआर गरज रहा है। तो ये देखकर लोगों ने जोश में इतनी तालियां बजाई, कईयों के हथेलियां दर्द करने लगी। ये हाल था। अब एक्सप्रेसवे ये सब तो ठीक है, लेकिन क्या हम इन चीजों से हमारे राजनेता समाज को बदलना चाहते हैं? क्या जो बेहाली है लोगों की, जो बेरोजगारी है, क्या इसको बदलने का तरीका यही है? जो एजेंसियां हैं हमारी काम करने वाली, उनका दुरुपयोग क्या लोकतंत्र में जायज है? आखिर क्यों रोडवेज से दो दिन उत्तर प्रदेश के इन जिलों में अफरा तफरी मची रही है, लोगों को बस सर्विस नहीं मिलती रही है, यह हाल है। आज जब मैं आपके साथ बात कर रहा हूं तो Akhilesh Yadav गाजीपुर के बिल्कुल आखिरी छोर पर अपनी रैली कर रहे हैं और वहां से वो फिर आजमगढ़ होते हुए लखनऊ के लिए कूच करेंगे। तो ये सब चीजें चल रही हैं उत्तर प्रदेश में। तो एक्सप्रेस वे की जो पॉलिटिक्स है वो चुनावी जमीन पर उतर चुकी है। देखना है कि जनता क्या करती है, जनता का मूड क्या होता है। हमने इसी बारे में लखनऊ में काम करने वाली एक वरिष्ठ पत्रकार वंदिता मिश्रा से बात की और वंदिता, आ, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि आखिर इस पूरे प्रकरण के बारे में, इस मुद्दे पर क्या लोगों की ओपिनियन है उत्तर प्रदेश में, क्योंकि चुनावी माहौल है <clears throat> और जिस तरह से प्रधानमंत्री जी का एक बड़ा ज़बरदस्त फंक्शन सुल्तानपुर के उस गांव में दिखाई पड़ा कल मंगलवार को, और आज Akhilesh Yadav गाजीपुर में एक बड़ी रैली कर रहे हैं और वहां से वो लखनऊ भी कूच करेंगे। तो वहां ये दावा किया जा रहा है, मैंने Samajvadi Party के कुछ कार्यकर्ताओं से भी फीडबैक लिया, उनसे भी बात की, उनका कहना है कि ये तो हमारी स्कीम है और हमारी स्कीम को बेहतर ढंग से एग्जीक्यूट करने के बजाय बहुत ख़राब ढंग से एग्जीक्यूट किया है बीजेपी ने। तो ये दोनों पार्टियों में एक तरह से आ, क्लेम और काउंटर क्लेम हो रहा है कि वो ये कह रहे हैं योगी जी और योगी जी के लोग कि हमने तो एग्जीक्यूट करके दिखा दिया, और वो Akhilesh Yadav और उनकी पार्टी के लोग कह रहे हैं कि हमारा आइडिया था, आपने आइडिया चुराया और बहुत ख़राब बनाया, आपने उसमें ये कमी रह गई, वो कमी रह गई। तो क्या उत्तर प्रदेश के लोग अपनी बर्बादी, अपनी बेहाली, कोरोना के दौरान जो कुछ देखा दुनिया ने उत्तर प्रदेश में कैसे क्या कैसे उसको एड्रेस किया गया था, और हाल के दिनों में जो समस्याएं हैं, खासकर बेरोजगारी, कुपोषण के मामले में उत्तर प्रदेश भयानक है, खासकर छः महीने से लेकर और छः साल के बच्चों में कुपोषण को लेकर। तो ये जो सारी समस्याएं हैं, इनसे लोगों का बिल्कुल ध्यान ऐसा लगता है कि सारी की सारी पार्टियां, चाहे पक्ष में हो या विपक्ष की पार्टी हो, ऐसा लगता है कि ध्यान बिल्कुल हटा देंगे इनसे और सिर्फ एक्सप्रेसवे, हाईवे, इसी तरह की चीजों की चर्चा केवल उत्तर प्रदेश में होगी अखबारों में, या फिर आकाश में मिराज, जगुआर, सुखोई, क्या है ये, कैसे देखती हैं आप?
जिसको मैंने महसूस किया है, एक तो ये कि शायद ये सब करके जगुआर, मिराज और ये सारी चीजें करके वो ये दिखाना चाहते हैं। आम जनता को वैसे लेना देना कुछ नहीं है, हो सकता है वो सारी की चीजें देख करके थोड़ी सी अचंभित हो जाए, उसको लगे कि वाह क्या चीज है, हमारे देश में ये सब क्या हो रहा है, हमारे पास तो बहुत कुछ है, बहुत सारे बड़े-बड़े जहाज जिसको आज तक उन्होंने देखा नहीं। हरक्यूलिस से वो उतरते हैं, हरक्यूलिस कितना बड़ा विमान है, उससे प्रधानमंत्री का उतरना, वो हो सकता है कि ये सब दिखा करके बहुत कुछ भव्य करना चाहते हो, क्योंकि आज तक उनका रिकॉर्ड है कि वो हर चीज को, छोटी से छोटी चीज को भव्य बना देना चाहते हैं। और हम लोगों ने जो इतिहास में पढ़ा है कि बड़े-बड़े जो प्रधानमंत्री जो सच में काम करना चाहते थे, उन्होंने कभी ये सब दिखावा नहीं किया, गांधी जी से लेकर के आज तक। आपको शायद मालूम भी होगा कि जब ये वहां से चले गए पूर्वांचल एक्सप्रेस-वे से, तो वहां पर छोटे-छोटे खाने के पैकेट्स, छोटी-छोटी चीजें देख करके ऐसा लगता है कि जैसे लोग कितने गरीब हैं। वहां की गरीबी को देख करके लोगों को सोचना चाहिए। उन, उनको तो जो महसूस ही होता होगा कि वो पैकेट बीनने के लिए या अयोध्या की अयोध्या के दियों से तेल निकालने के लिए ही है। हो सकता है कि उनको एहसास ना हो अपने स्वाभिमान का, वो सिर्फ जीने के लिए जी रहे हो। लेकिन जो ये लोग सोच रहे हैं कि हम ये भव्यता दिखा करके आ, सारी चीजों को छुपा देंगे, ये नहीं हो सकता, ये कभी नहीं होगा। कुछ लोग तो काले काले झंडे लेकर के, काले काली चीजों को लेकर के वहां पर आए भी थे विरोध करने के लिए, उनको हटा दिया गया, उनकी तलाशी भी, महिलाओं की भी तलाशी ली गई। बहुत अच्छा नहीं लगता है ये सब कि आप एक्सप्रेसवे का उद्घाटन कर रहे हैं और इतना फिजूल का प्रोटोकॉल पैदा कर रहे हैं।
एक जो ये थीसिस या एक विचार ले जाने की कोशिश बहुत ताकत के साथ की जा रही है और इसमें जो मीडिया हमारा है, खासकर जो टेलीविज़न चैनल हैं, उनको अगर आप देखिए तो जिस तरह से वो अपनी बातें, सरकार की बातें अपने ढंग से पेश कर रहे हैं, उससे ये लगता है कि जनता के बीच ये बताया जा रहा है या जनता को ये समझाया जा रहा है कि ये जो सुपर, ये जो एक्सप्रेस वे है, ये आपकी जो परेशानियां हैं उनको बिल्कुल ख़त्म कर डालेगा, ये विकास की बिल्कुल गंगा बहा देगा। और गाजीपुर में गंगा जितनी बहती है उससे ज़्यादा गति और उससे ज़्यादा इसमें प्रवाह होगा। तो हमारा कहना है कि इतनी बड़ी ताकत के साथ और इतने शोर के साथ जो चीज़ कही जा रही है टेलीविज़न चैनलों से, आपने हिंदी अखबारों का जिक्र किया, तो संजीदा जो आवाज़ें हैं, सच की जो आवाज़ें हैं, आखिर वो कितनी रहेंगी और ये आवाज़ें कितनी जनता में, क्योंकि जनता तो अपने ढंग से सोचती है, उसके पास बहुत सारी जानकारी नहीं होती है, और जो राजनीतिक दल विपक्ष में है उनके पास भी शायद नहीं है, वो भी उसी आ, उसी फील्ड में आकर खेल रहे हैं, उन्हीं की उन्हीं की बिछाई बिसात पर वो भी मौजूद हैं। तो क्या आपको लगता है, क्या आ, क्या आप ये मानती नहीं है कि आप जो सोच रही हैं और जो आम जनता सोच रही है उसमें एक फर्क है?
बिल्कुल फर्क है, दो किस्म की जनता है और दो किस्म का मीडिया है।
हम जो जिस मीडिया पर हम लोग बात कर रहे हैं, मैं इसको पैरेलल मीडिया कहूंगी। जैसे हम लोग के जमाने में, फिल्मों के जमाने में जब कॉमर्शियल सिनेमा होता था और पैरेलल सिनेमा होता था, पैरेलल सिनेमा रियल बात दिखाता था, बड़ी खतरनाक होती थी।
लेकिन उसको देखने वाले लेकिन उसको देखने वाले बहुत कम होते थे, पढ़े लिखे लोग होते थे, बुद्धिजीवी होते थे।
जी जी जी, लेकिन लेकिन दखल का काम करता है ये पैरेलल मीडिया जो है वो दखल का काम कर रहा है। ऐसा नहीं क्योंकि लोगों के हाथ में स्मार्टफोन है, कहीं ना कहीं से व्हाट्सएप के जरिए अगर वो नफरत फैला रहे हैं तो व्हाट्सएप के जरिए ही ये पैरेलल मीडिया भी कहीं ना कहीं से एक वीडियो आ जाता है और लोगों को लगता है अरे इसका आंसर तो ये है, असल में तो ये है।
वंदिता, बिल्कुल आखिरी बात जो हमारे पास समय कम है, मैं ये समझना चाहता हूं कि ये जो आ, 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 जो फाइटर प्लेन्स को एक आकाशीय जो आकर्षण पैदा किया गया कल के कार्यक्रम में, उसके जरिए बड़े फाइटर्स गए, फाइटर प्लेन्स गए जो आमतौर पे सरहदों पर मंडराते हैं, वो गाजीपुर में, सुल्तानपुर में देखे गए। तो अभी आज मैं न्यूज़ पढ़ रहा था कि हमारे जो माननीय रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, वो राष्ट्रीय रक्षा समर्पण पर्व का आज उन्होंने आ, की शुरुआत की है झांसी में, और हाथी ग्राउंड मैदान जो वहाँ का है वहाँ पर काफ़ी बड़े पैमाने पर चीज़ों का प्रदर्शन है। एक तरह से वो भी एक तरह का एक तरह का आकर्षण पैदा कर रहा है। वहाँ पर माननीय प्रधानमंत्री जी के भी 19 तारीख को जाने की संभावना है, जहां वो समापन करेंगे इस कार्यक्रम का। तो ये राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व, ये ये डिफेंस आ, मैं कुछ दिन कवर किया हूं अपने रिपोर्टिंग के लाइफ में, लेकिन मैंने इस तरह का कोई कार्यक्रम सैन्य स्तर पर नहीं सुना, लेकिन ये सब हो रहा है। तो क्या आपको लगता है कि ये उत्तर प्रदेश के मामले में और ये सारे इन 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 कार्यक्रमों का स्थल जो है, वेन्यू जो है, संजोग है ये केवल कि उत्तर प्रदेश है, या इसका कोई कनेक्शन आप देखती हैं चुनाव से?
वो वो झांसी की रानी को एक्सप्लॉइट करना चाहते हैं, जैसा कि उनकी आदत है हर चीज को एक्सप्लॉइट करने की, तो वो झांसी की रानी को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। जहां जहां झांसी की रानी है वहां वहां एक्सप्लॉइटेशन कर रहे हैं। आप लोग पीछे पिछले समय में देख भी रहे होंगे पिछले सप्ताह भर से, तो ये एक्सप्लॉइटेशन जो कर रहे हैं ना, इससे कोई फायदा नहीं है। ये ये इतने बेवकूफ लोग नहीं है, आम जनता इतनी बेवकूफ नहीं है जितना ये समझ रहे हैं। इनको मुश्किल हो जाएगी। उसको सच में महंगाई से प्रॉब्लम है, उसको सबसे सब्जियों से प्रॉब्लम है, उसको दाल से प्रॉब्लम है, उसको अपने पेट भरने से प्रॉब्लम है, वो नहीं दे पा रहा है। और इस बात को अगर वो सही तरीके से एड्रेस नहीं करेंगे, ये तामझाम दिखाएंगे, तो इनको आज प्रॉब्लम हो जाएगी। तो बाकी चीज ये जो जेट वेट है, ये सारा कुछ आपका राफेल, सुखोई, मिराज, ये वो, इसका कुछ नहीं है, ये भूल जाएंगे लोग। हर हर जनता का हर पोर्शन समझदार नहीं है। वो लोग, हो सकता है कि कुछ लोगों को मजा आ जाए, हो सकता है उनके कुछ वोट्स उसमें बदल जाएं, लेकिन हम कह नहीं सकते कि ये बहुत ज्यादा वर्क करेगा। लेकिन यह है कि खर्चा तो ये बहुत करके नुकसान कर रहा है। कोरोना वाली चीज भूलनी नहीं चाहिए लोगों को। एक एक परिवार से सात सात लोग मारे जा चुके हैं कोरोना में। बहुत ही गंदा मैनेजमेंट था कोरोना कोरोना का।
और दूसरी चीज ये है कि एक एक लोग तो औसत आप निकालेंगे तो हर परिवार से एक या दो बंदा मारा गया है कोरोना के बीच में। ये महामारी सिर्फ आपदा सिर्फ प्राकृतिक नहीं थी, ये गवर्नमेंट के द्वारा भी लाई गई आपदा थी। पैरेलली दो आपदाओं से गुजरा हुआ है इंसान। वायरस से तो लड़ लेंगे, लेकिन गवर्नमेंट जो छिपाना चाह रही है ये कोरोना का छुपाना चाह रही है। वो चाहती है कि कोरोना पर कोई बात ना करे, इसलिए बहुत ही हाई फाई भव्यता ला रही है जिससे कोरोना का भूल जाए, लेकिन कोरोना को भूलेंगे नहीं।
चलिए वंदिता, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपसे भविष्य में भी बातचीत करते रहेंगे। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।